हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको UPI PIN के बारे में बताऊंगा कि UPI PIN क्या होता है और इसको आप कैसे बना सकते हैं। UPI pin Google Pay, PhonePe, Paytm या अमेज़ोन पे और भी कई एप्लीकेशन हैं जिसमें हम अपना बैंक अकाउंट जोड़कर जब भी कोई यूपीआई आईडी बनाते हैं तो हमको एक अपना UPI PIN बनाना होता है और UPI PIN बनाकर हम अपने उसी बैंक अकाउंट से किसी को भी पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, अपना मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं या बिजली का बिल भी पे कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे काम हैं जो हम अपने घर बैठे मोबाइल से बैंक अपने मोबाइल से कर सकते हैं और पैसे हमारे बैंक अकाउंट से कट जाते हैं। और अब मैं आपको बताऊंगा कि UPI PIN क्या है और UPI PIN कैसे बनाते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और ये घंटे के निशान को भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। UPI PIN सभी एप्लीकेशन में एक ही वर्क करता है, जैसे गूगल पे, फ़ोन पे, भीम एप्लीकेशन, अमेज़ोन पे और जो भी यूपीआई वाली एप्लीकेशन है सभी में UPI PIN एक ही वर्क करता है। जो भी हमारा बैंक अकाउंट है उसका अगर हमने एक बार UPI PIN बना लिया तो वो सभी एप्लीकेशन में एक ही UPI PIN वर्क करता है। और UPI PIN होता क्या है, जैसे कि हम अपना एटीएम कार्ड का पिन अपने एटीएम पर जाकर सेट करते हैं या अपने मोबाइल से भी सेट कर सकते हैं वैसे तो, पर वैसे ही ये एक UPI pin set UPI pin यही होता है। यह हम अपनी मर्ज़ी का कोई भी UPI PIN बना सकते हैं। किसी किसी बैंक में तो ये चार अंकों का आता है और किसी किसी बैंक में ये छः अंकों का। जैसे आप चार अंकों का कोई भी UPI PIN बना सकते हैं, चार पाँच सात आठ, पर आप ये UPI PIN थोड़ा सा मुश्किल सा ही बनाइए जैसे किसी को पता ना चले। जैसे आप बना सकते हैं आठ चार छः नौ, और किसी किसी बैंक में ये छः अंकों का आता है, आप ऐसे भी बना सकते हैं चार आठ नौ पाँच छः तीन। थोड़ा सा मुश्किल सा बनाइए और ये आप याद रखिए, इससे ही आप सारे काम कर सकते हैं, जैसे बिजली का बिल भर सकते हैं और बहुत सारे काम ऐसे आप घर बैठे कर सकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि UPI PIN कैसे बनाते हैं। UPI PIN से आप जिस भी आपने एप्लीकेशन में अपना UPI PIN सेट किया है उस एप्लीकेशन में आप अपने अकाउंट का बैलेंस भी देख सकते हैं और इसका कोई चार्ज भी नहीं पड़ता। ये एक फ्री सर्विस है यूपीआई की।
ये देखिए, ये मेरे अकाउंट का बैलेंस आ गया है। इससे आप अपना बैलेंस भी चेक कर सकते हैं। और अब मैं आपको बताता हूँ कि UPI PIN कैसे बनाते हैं। ये सभी एप्लीकेशन में ऐसे ही UPI PIN बनाते हैं जैसे कि मैं आपको बताऊंगा। ये मैं आपको फ़ोनपे पर बता रहा हूँ। और ये देखिए, जैसे ही हम अपना बैंक अकाउंट ऐड करते हैं, ये मैं अपना बैंक ऐड कर रहा हूँ। तो यहाँ पे लिखा आता है सेट UPI PIN, या फिर स्टार्ट का ऑप्शन आ जाता है, प्रोसीड का भी आ जाता है ऑप्शन। अगर आप पहली बार यूपीआई का इस्तेमाल करने लगे हैं तो ये मेरा पहले से ही ऐड है, इसलिए ये ऐसा ऑप्शन आ रहा है। और आप set UPI pin, proceed या स्टार्ट, जो भी ऑप्शन आए आप उस ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। और इसके बाद आपके सामने एक ऐसा पेज आता है, ये सभी एप्लीकेशन में आता है, फ़ोन पे, गूगल पे में लास्ट छः डिजिट और वैलिड अप टू का। और जिस भी बैंक को आप यहाँ पर जोड़ रहे हैं उस बैंक का एटीएम आप अपने साथ रखिए और यहाँ पे ऊपर ये लास्ट छः डिजिट में अपने एटीएम कार्ड के ये लास्ट छः डिजिट डाल दीजिए और ये नीचे वैलिड अप टू में ये वैलिड अप टू वाली डेट डाल दीजिए और उसके बाद ये कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। और इसके बाद आपको मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, या तो वो कई बार अपने आप ही एंटर हो जाता है या आप मैसेज में से देखकर एंटर कर दीजिए। और ये नीचे सेट UPI PIN में आप कोई भी अपना UPI PIN बना लीजिए। कई कई बैंकों में तो ये चार अंकों का आता है और किसी किसी बैंक में छः अंकों का। जो भी आप अपना सीक्रेट UPI PIN बनाना चाहते हैं बना लीजिए। और उसके बाद ये सही के निशान पे क्लिक कर दीजिए और कंफर्म UPI PIN में वही UPI PIN डालकर ये नीचे फिर सही के निशान पे क्लिक कर दीजिए और ये आपका UPI PIN सेट हो जाएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।